हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। जैसे कि आप लोग जानते हैं मैथ एक इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है, बस आपको थोड़ा मज़ा आना चाहिए, है ना। तो आप कोशिश करेंगे मज़ा आना चाहिए, इस तरह का काम करें तो आपको बहुत मज़ा आएगा। और अगर आप ये मज़ा नहीं करेंगे तो यही सब्जेक्ट आपको बहुत भारी और बुरा लगना शुरू हो जाता है। आपका पहला क्लास है तो चलिए आपको बताते हैं कैसे मज़ा आएगा। आप मैथ बनाने से, जैसे कि आप देख रहे हैं बच्चे में बच्चे कैसे मुस्कुरा रहा है, ऐसे ही आपका फेस पे मुस्कुराहट होना चाहिए, है ना। आप लोग जानते हैं कि छोटा और बड़ा को बारे में, बड़ा बिगर और छोटा smaller. Circle the bigger, circle the bigger मतलब बड़ा को आपको सर्कल करना है, एंड टिक द स्मॉलर, और स्मॉलर के सामने आपको टिक करना है। तो आप फिगर को बहुत ध्यान से देखिए, ठीक है ना। फिगर को ध्यान से देखिए और इस फिगर को ध्यान से देख करके जो बड़ा है <clears throat> जो बिगर है उसके सामने सर्कल करिए और जो स्मॉल है उसके सामने टिक करिए, ठीक है। ये लुकिंग बैक चैप्टर में आप बड़ा और छोटा, that means smaller and bigger के बारे में सीख रहे हैं। सर्कल द बिगर, इसी तरह से सर्कल करना है बिगर को और टिक करना है स्मॉलर को। आप ध्यान से इस फिगर को देखिए, अपना बुक उठाइए और बुक के सामने जैसे कि कहा गया है बड़ा के सामने सर्कल करना है और छोटे के सामने स्मॉलर के सामने टिक करना है, वैसे ही आप फिगर के सामने करते आगे बढ़िए। बच्चों, जैसे कि अब आप सीख चुके हैं बड़ा और छोटा को पहचानना। बड़ा को हम लोग बिगर कहते हैं और छोटे को स्मॉलर कहते हैं। अब यहाँ कहता है colour the objects that hold less. अब इसका हिंदी पहले समझ लीजिए। कलर करना है वैसे ऑब्जेक्ट्स का जो कम हो। अब जैसे जैसे कि फिगर में आप देख पा रहे हो, एप्पल है एक गमले में सिक्स है और दूसरे में टू। तो कम जो होल्ड करता है, जो कम रखता है, उसको आपको कलर करना है। दैट मीन्स टू वाले को कलर करना है। इसी तरह से नीचे भी जो कम है उसे आपको कलर करना है।
Colour the objects that hold more. अब मोर का मतलब ज़्यादा होता है, तो जो बड़ा है उसे आपको कलर करना है क्वेश्चन नंबर थ्री में। तो छोटा जग और बड़ा जग, तो आप किसको कलर करेंगे? बड़े वाले जग को। इसी तरह से छोटा घड़ा और बड़ा घड़ा, घड़ा को हम लोग इंग्लिश में क्या बोलते हैं? हर्ट, है ना। इसी तरह से बाल्टी, बकेट, छोटा और बड़ा, तो आपको बड़े वाला को that means hold more. Colour the objects, object का कलर करना है जो ज़्यादा बड़ा है। ठीक है, आप समझ गए होंगे। इस तरह से आप आगे सभी को करिए। नेक्स्ट आता है फर्स्ट चैप्टर है ये counting numbers. Counting numbers one to ten. अब आपको counting number one to ten सीखना है। जैसे कि आपने वन टू टेन पहले से सीख के तो आए हो, अब यहाँ पे रिवीजन की जैसा हो रहा है। Count the object and write the number in the box. अब नंबर आपको काउंट करना है और उनके बॉक्स में लिखना है। जैसे कि एक करके दिखाया गया है, वन लिखना होगा तो ओ ए ओ एन ई लिखिएगा। ठीक है, टू लिखना रहेगा तो टू लिख के उसके बाद टी डब्ल्यू ओ, थ्री लिखना रहेगा तो थ्री के बाद थ्री लिखिए और फिर टी एच आर डबल ई ऐसे करके लिखना है। ठीक है, आप अपने बुक को उठाइए और इसी तरह से लिखते हुए बुक में भर के आगे बढ़िए। आप जैसे देख पा रहे हैं, फोर लिखना होगा तो फोर काउंट करिएगा, पहले से करना है एंड राइट करना है, that means आपको बोल बोल करके लिखना है। ठीक है, फोर लिखना होगा तो पहले न्यूमरिक नए फोर लिखिएगा, फिर वर्ड में एफ ओ यू आर लिखिएगा। ठीक है, इसी तरह से फाइव में F I V E five word में होगा और नंबर में फाइव होगा। सिक्स में एस आई एक्स सिक्स और नंबर में सिक्स भरना है। आगे बढ़ते हुए सेवन में A C V E N seven और नंबर में आपको सेवन लिखना है। ठीक है, इसी तरह से एट लिखना पड़ेगा। एट में भी आपको E I G H T eight और नंबर में एट। फिंगर को आप खड़े करेंगे तो फाइव वन हैंड में और थ्री वन हैंड में, फाइव और थ्री एट, है ना। तो आप इस तरह से ऐड भी करना सीख सकते हैं ना। अब अगर आपको कोई कहे बेटा नाइन बताओ अपने फिंगर में, तो कैसे बताओगे? पहले हैंड का फाइव फिंगर ओपन करना, फिर फोर फिंगर सेकेंड हैंड का ओपन करना और देन काउंट करना, नाइन होगा। ठीक है, नाइन को कैसे लिखेंगे? N I N E nine. ठीक है, टेन फिंगर अप करिए आप, दोनों हैंड का स्पाम को पूरी तरह से खोलिए। आप देखेंगे five five finger two hands में है और फाइव और फाइव को हम जब ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा? टेन। तो टेन को कैसे लिखेंगे? टी ई एन टेन, है ना? आप जानते हैं इस तरह से। बच्चों, लेडी बर्ड्स के पास सिक्स लेग होता है, रेनबो के पास सेवन कलर होता है, ऑक्टोपस के पास एट लेग्स होता है। बच्चों, अब कंपेयर करना आपको सीखना चाहिए। जैसे कि आपने नंबर वन टू टेन समझ चुके हो तो वन टू टेन अच्छे से आप COPY में लिखेंगे, फिर कंपेरिजन करना सीखेंगे। तो कंपेयरिंग कैसे करेंगे? हम लोग को कंपेयरिंग करने के लिए कुछ सिंबल का यूज करना पड़ता है। आपको बता दें, greater than, less than, equal to, ये तीन सिंबल होता है। ठीक है, ग्रेटर देन के तरफ मुंह खुला वाला सिंबल होगा, लेस देन मुंह बंद होगा और इक्वल दैट मीन्स बराबर। ठीक है, चलिए इसको आप अच्छे से समझ सकते हैं। Greater numbers of balloon, less number of balloons. अब ग्रेटर नंबर्स ऑफ बैलून में फाइव है और लेस देन में थ्री है। तो बच्चों फाइव बड़ा है या थ्री? आप ऑब्वियसली यही कहेंगे फाइव बड़ा है। तो जब फाइव बड़ा होगा तो सिंबल फाइव और थ्री के बीच में ग्रेटर देन वाला सिंबल, मतलब फाइव जिधर होगा उस साइड में मुंह खुला वाला सिंबल डालेंगे। ठीक है, और कैसे बोलेंगे? Five is greater than three. ठीक है, इसी तरह से लेस नंबर ऑफ फ्रॉग और ग्रेटर नंबर ऑफ फ्रॉग्स। अब इसमें लेस की बात किया है तो four is less than six, तो जिधर बड़ा होगा उधर आपको मुंह खोल देना है, है ना। तो सिक्स बड़ा है तो सिक्स तरफ मुंह खोल दिए, लेकिन फोर छोटा है उसको पहले लिखे हैं, इसलिए four is less than six कहेंगे। समझ में आ गया होगा। इक्वल नंबर ऑफ बटरफ्लाइज, देखिए दोनों बॉक्सेस में एट एट बटरफ्लाई हैं, तो एट एट लिखने के बीच में हम इक्वल का सिंबल देंगे। आप यहाँ पे कुछ नंबर्स दिए हुए हैं, उसको आप अपने COPY पर वर्कशीट के रूप में काम करिए। ठीक है, यहाँ पे जो आप फिगर को देख पा रहे हैं, ये काउंट करना है अपने ऑब्जेक्ट को और सभी के नीचे नंबर्स का वर्ड में नेम लिखना है। जैसे कि एक करके दिखाया गया है, फोर चेयर है तो F O U R four लिखा हुआ है। इसी तरह से आपको काउंट करके सभी को अपने COPY में लिखना है। बच्चों, अब आप जैसे कि वर्कशीट 1.2 देख रहे हैं, write numbers from 1 to 10। आपको अच्छी तरह से 1 लिखना है तो 1 1 1 1, 2 लिखना है तो 2 2 2 2 2, 3 लिखना है तो 3 3 3, ऐसे करके टोटल 10 तक लिखना है। ठीक है, आज के लिए इतना ही है बच्चों। ठीक है, फिर आज आप सभी को COPY में जैसे कि पढ़ाई कर रहे हैं उसी तरह से बनाते चलिए। ठीक है, धन्यवाद। Bye, have a nice day, thank you.